आज हम सेव और टमाटर का इस्तेमाल करके बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी बनाएँगे। आप जिसे भी खिलाएँगे वो उंगलियाँ चाटेगा। मेरी सौ परसेंट गारंटी है कि इसे अगर आप एक बार बना लेंगे तो बार बार बनाएँगे। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का RC masala kitchen में स्वागत है। तो चलिए टेस्टी सी सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। तो हमने गैस पे पैन रख दिया है, उसमें दो बड़े चम्मच हम ऑयल गरम करेंगे। ऑयल गरम हो चुका है। आधा चम्मच हम इसमें जीरा ऐड करेंगे और जीरा को हम चटकने देंगे। तो जीरा देखिए चटक गया है। वन फोर्थ चम्मच हम इसमें हींग ऐड करेंगे। दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। पाँच सात करी पत्ता हम इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से चटकने देंगे। एक चम्मच हम इसमें राई ऐड करेंगे और राई को चटकने देंगे। तो देखिए राई अच्छे से चटक गई है। अब इसमें हम चार मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर को ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये टमाटर हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। तो हमने नमक ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसको ढक देंगे और ढक करके पकने देंगे। हमें टमाटर को पूरी तरह से गलाना है एकदम। तो देखिए दो से तीन मिनट बाद हमारा टमाटर गलने लगा है और पानी भी इसमें से रिलीज हो गया है। तो इसको हम चला लेंगे अच्छे से। देखिए टमाटर गल गया है। अब इसमें हम एक चम्मच कूटा हुआ अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके भुनना है हमें। तो हमने देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसको हम ढक देंगे और ढक करके दो तीन मिनट पकाएँगे। तो देखिए दो तीन मिनट हो चुका है। ये टमाटर कितना अच्छे से गल गया है। देखिए टमाटर बिल्कुल गल चुका है। अब इसमें हम कुछ मसाला ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच हम इसमें जीरा पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करते हुए हम इसको थोड़ा सा मिक्स करके अच्छे से और इसको हम ढक देंगे। ढक करके इसको हम पकने देंगे। इतना पकाना है कि हमारे मसाले से तेल अच्छे से निकलने लगे। तो देखिए चारों तरफ से तेल अच्छे से निकल गया है। यह मसाला हमारा अच्छे से भुना चुका है। तो इसको हम और थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसमें आधा चम्मच हम गरम मसाला ऐड करेंगे और टमाटर के खट्टेपन को कम करने के लिए दो चम्मच क्रश करके इसमें हम गुड़ डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके गुड़ को गला लेंगे। तो देखिए गुड़ गल चुका है अच्छे से। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो हमने आधा कप पानी ऐड किया है। अब इसको मसाले के साथ पानी को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको हम बॉयल होने देंगे। तो देखिए हमारा अच्छे से बॉयल होने लगा है। अब इसमें एक चम्मच हम कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अब इसमें देखिए हमने ये बाज़ार वाला सेव लिया है। अब इसको ऐड कर देंगे इसमें। ये एक कटोरी हमारा सेव है। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो ये मिक्स हो चुका है। अब इसको हम ढक देंगे और ढक करके एक मिनट पकने देंगे। तो एक मिनट हो चुका है। अब इसको हम देखते हैं। तो देखिए ये हमारी सब्ज़ी पक गई है। इसको हमें ग्रेवी वाली सब्ज़ी नहीं बनाना है, इसी तरह से सब्ज़ी बनाना है। तो ये हमारी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। अब हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ऐड करेंगे और धनिया पत्ती को मिक्स कर देंगे। इसे हमें ज़्यादा नहीं चलाना है, नहीं तो हमारे सेव जो है टूट जाएँगे। अभी ये हम इसको मिक्स करके ढक देंगे थोड़ी देर के लिए। तो ये देखिए हमने थोड़ी देर के लिए ढक दिया था। तो ये हमारी सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है। तो दोस्तों ये हमारी सब्ज़ी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। तो आइए इसे सर्व कर लेते हैं। तो देखिए हमने इसे सर्व कर लिया है। तो देखिए ये एक सेब से और टमाटर से कितनी हमारी स्वादिष्ट और चटपटी सब्ज़ी बन करके तैयार है। आज इसको पूरी पराठा, रोटी किसी के साथ सर्व करिए, सभी के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगता है।